हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे हमारा लेक्चर नंबर सिक्स कंप्यूटर सेक्शन का। Input Output Devices को हमने स्टार्ट किया था, मैंने आपको इनपुट डिवाइसेस क्या-क्या होती हैं सारी बताई। आज हम जो बात करेंगे वो हम करेंगे आउटपुट डिवाइस को लेके। लेक्चर थोड़ा सा आपको लेट मिल रहा है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। आज जो हम चीज़ें करेंगे ये आपके JKSSB के एग्ज़ाम्स के रिलेटेड है। इसी के अलावा अगर आप लोग कब-, कभी बैंकिंग के एग्ज़ाम देते हैं, अगर वहाँ पे कंप्यूटर सेक्शन आती है तो आपको वहाँ पे भी ये काफ़ी हेल्प करेगा, तो आप लोग ये पढ़ सकते हैं। इस लेक्चर के बाद आपको ये जो PDF है ये हमारे Telegram ग्रुप पे आपको मिल जाएगा। और इसी के साथ एक छोटी सी चीज़ मैंने आपको बतानी है, हम लोगों का जो JKSSB Finance Accounts Assistant का मॉक टेस्ट सेकेंड है, जिसमें हम लोग देखेंगे कि हमारी इंप्रूवमेंट कितनी हुई है, वो होगा 20 अप्रैल को। आप लोग ओलिव बोर्ड की ऐप पे ये टेस्ट दे सकते हैं। जिसको नहीं पता किस तरीके से आपको करना है, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बता दीजिएगा, तो आपको वहाँ पे हेल्प कर देंगे। अब यहाँ पे इस टेस्ट में दो चीज़ों को आपको ध्यान देना है। एक हमारी सेक्शन जो स्टैटिस्टिक्स है जो अंजुम सर ने आपको करवाई थी, और एक सेक्शन है हमारी इकोनॉमिक्स जो आपको वाहिद सर ने करवाई थी। ये सेक्शंस हमारी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई हैं। अब आपको टारगेट ये रखना है कि इन दो सेक्शंस को आपको रिवाइज करना है जितना ज़्यादा आप लोग कर सकते हैं, और मॉक टेस्ट सेकंड में कोशिश करनी है कि एटलीस्ट आप लोग इस सेक्शन में 10 में से 6 नंबर तो ज़रूर लेके आए। वो टेस्ट पे डिपेंड करेगा। उसके बाद जब एनालिसिस वीडियो अगर आएगा वो उसमें मैं आपको सारा डिटेल में बताऊंगा। 18 दिन आपके पास अभी तकरीबन है, तो आप रिवाइज करें और कोशिश करें ये दो सेक्शंस को आप अच्छे से अच्छे रिवाइज करने की। इसी के अलावा जो GK with special reference to GK, uh, Jammu Kashmir है, उसके भी काफ़ी टॉपिक्स हो चुके हैं, और जो सबसे ज़्यादा वेटेज लेके है सेक्शन आपका जियोग्राफी, इसमें वो आज से आपका स्टार्ट हो जाएगा। और करंट अफेयर्स की क्लास आपको इस लेक्चर के तुरंत बाद मिल जाएगी, जिसमें हम अपना जनवरी को वाइंड अप कर देंगे। तो ये आप लोगों के लिए है। मॉक टेस्ट सेकंड ज़रूर दीजिएगा। ओली बोर्ड की ऐप को आप लोगों को डाउनलोड करना है। वहाँ पे जब साइन अप करेंगे तो आप लोगों को वहाँ पे, अ, जेके एग्जाम्स दिखेगा, आपको वहाँ पे जाना है तो आप लोगों को ये दिख जाएगा। अब एक और चीज़ यहाँ पे प्लस पॉइंट आपको और बता दूं, ये तो टेस्ट की बात अलग है, लेकिन जो स्टैटिस्टिक्स और इकोनॉमिक्स आप लोग अभी तक पढ़ चुके हो, अब आपको यहाँ पे अगर एक एडवांटेज या फिर एक एज लेनी है ब-, बाकी बच्चों के कंपै-, अ, कंपैरिजन से, तो वो आप किस तरीके से ले सकते हो। जो इसके नोट्स हैं इनके, आपको अब हमारे नोट्स तो आपको Telegram पे मिल जाएंगे। जो अब आपको हर एक टॉपिक जो आप पढ़ चुके हैं उनके नोट्स, जो यहाँ पे इनके नोट्स में टॉपिक्स है वहाँ पे इसको रीड करना है। कोई भी अगर एक्स्ट्रा पॉइंट दिखता है आपको तो उसको अपने नोट्स में ऐड ऑन कर लेना है और कोशिश करनी है अब इस तरीके से आप रिवाइज करें। जो भी लेक्चर हम लोग आपको पढ़ा चुके हैं वहाँ से उस टॉपिक के आप लोग नोट्स लें, उसको पढ़ें। वीडियो कोर्स भी है, अगर आपको कोई टॉपिक ऐसा है जो हमारा समझ नहीं आया तो आप इनके वीडियो कोर्स से भी वो समझ सकते हैं। तो ये रहा आपके लिए। अब हम बात करेंगे आज के टॉपिक की, जो है हमारा Output Devices. Input Devices हम लोगों ने पढ़ा था पिछली बार, मैंने आपको बताया था। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कंप्यूटर आर्किटेक्चर। तो पहले मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू यहाँ पे दे देता हूँ, जो हम चीज़ें पढ़ रहे हैं किस तरीके से पढ़ रहे हैं। मैंने आपको कंप्यूटर आर्किटेक्चर में बताया था क्या, एक आपका आता है इनपुट डिवाइसेस, एक आता है आपका Output Devices. जो कंप्यूटर आर्किटेक्चर है बेसिकली वो किसके साथ मिलके बना है, यहाँ पे आप लोगों को पता था ये क्या आ जाता है आपका, ये आ जाता है आपका सीपीयू। सीपीयू में क्या क्या आती हैं चीजें, सीपीयू में एक आता है आपका कंट्रोल यूनिट, एक आपके आते हैं एएलयू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट, और एक आते हैं आपके रजिस्टर, और इसी के साथ एक आता है आपका मेमोरी। हम लोगों ने जो चीज़ें पढ़ी हैं, हम लोगों ने पहले पढ़ा था कंप्यूटर आर्किटेक्चर में मेमोरी क्या होती है। मेमोरी आपकी आ जाती है दो तरह की, एक आपकी हो जाती है प्राइमरी और एक आ जाती है आपकी सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी कौन कौन सी हो जाती है, फर्दर फर्दर प्राइमरी मेमोरी आपकी आ जाती है रैम और रोम। आगे हमने इसको भी करा था डिवाइड, रैम आ जाती है आपकी एस रैम और डी रैम यानी कि स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी और dynamic random access memory. ROM हमारी कितना में डिवाइड थी, तीन में, क्या क्या थी, P R O M, E P R O M और E E P R O M. ये हम लोगों ने चीज़ें पढ़ी थी। सेकेंडरी में आप लोगों का हार्ड डिस्क, सी डी, D V D ये सब आ जाता था। तो ये हमने पढ़ी थी मेमोरी। कंप्यूटर मेमोरी किस तरीके से काम करती है हम लोगों ने पढ़ा था, इस पे क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। रैम आपकी क्या होती है, वॉलेटाइल या नॉन वॉलेटाइल, आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। इसके बाद हमने पढ़ा था क्या, जो भी इनपुट हम देते हैं, ये हमने पढ़ा था किससे देते हैं, अपने इनपुट डिवाइसेस से। इनपुट डिवाइसेस में क्या आ जाते हैं, हमने पिछले लेक्चर में ये सब चीज़ें पढ़ी थी। कीबोर्ड आ जाता है आपका, माउस आ जाता है, आप लोगों के और भी काफ़ी चीज़ें आती है, हमने डिटेल में पढ़ी। इससे क्या होता है, इससे हमें जो भी इंस्ट्रक्शंस देनी है कंप्यूटर को, या हमें कोई भी चीज़ अगर कंप्यूटर को आ, समझानी है या देनी है, हम क्या करते थे, इनपुट डिवाइसेस की हेल्प से ये जाता है। कंट्रोल यूनिट क्या करता है, ये पूरा सिंक में रखता है इसको, एक सिंक्रोनाइजेशन पूरा या पूरा कंट्रोल करती है चीज़ों को। अगर आपकी कोई चीज़ यहाँ पे अरिथमेटिक है, यानी कि प्लस है, आपको माइनस करना है, डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है, लॉजिकल अगर आपके कोई चीज़ें हैं, एंड और ऑपरेशंस है, ये सब कहाँ भेज देते हैं, एएलयू में। और रजिस्टर्स आपको मैंने बताया था। आज हम पढ़ेंगे ये सब होने के बाद, ये एक पूरा आर्किटेक्चर है कंप्यूटर का, ये सब चीज़ें होने के बाद हमें जो चीज़ें शो होती हैं, यानी कि जो हमें रिजल्ट मिलता है वो हमें कहाँ पे मिलता है, वो हमें मिलता है Output Devices पे। और यही आपका एक टॉपिक है। I hope आपको अभी तक ये जो हम चीज़ें पढ़ चुके हैं ये समझ आ चुकी हों। इनपुट डिवाइसेस आपको मैंने समझाया है, register, ALU, control unit, memory, मैंने आपको ये सारा समझाया है। तो आज सिस्टमेटिक वे में हम बात करेंगे Output Devices के ऊपर। तो अब हम बात करेंगे Output Devices होते किस तरीके से हैं।
आ, तो Output Devices सबसे पहले आप लोगों को पता है, सबसे इंपॉर्टेंट जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे भी मॉनिटर जो है ये आपका आ जाता है। पहली एग्जाम्पल अगर मैं Output Devices की दूं, जो आपका कंप्यूटर होता है, यानी कि जो हम बचपन में इस तरीके से डायग्राम बनाते थे, कंप्यूटर, सीपीयू और यहाँ पे कीबोर्ड, तो ये जो चीज़ आती है आपकी, ये आता है आपका मॉनिटर। और ये आपका किसमें कंसीडर होता है, ये आपका कंसीडर होता है Output Devices में, यानी कि जो भी इंस्ट्रक्शंस हम देते हैं कीबोर्ड के जरिए सीपीयू को, सीपीयू के बाद हमें जो रिजल्ट मिलता है वो दिखता है हमें मॉनिटर पे, तो मॉनिटर आपका आ जाता है आपका Output Devices. अब यहाँ पे फर्दर ये डिवाइड होते हैं। पहला आपको यहाँ पे अब याद रखना है क्या नाम है, यहाँ पे आपको एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है CRT की फुल फॉर्म क्या होती है। CRT होता है आपका कैथोड रे ट्यूब मॉनिटर। अब ये डिटेल में कितना इंपॉर्टेंट आपको एग्जाम के लिए, मैं सिर्फ उतना ही आपको बताऊंगा। आपको CRT की फुल फॉर्म याद रखनी है। CRT मॉनिटर्स होते हैं, आपके टीवी सेट की तरह ही दिखते हैं, आपने स्कूल में देखे होंगे अपने। तो जो मेन कंपोनेंट होता है CRT का वो होता है आपकी इलेक्ट्रॉन गन, इलेक्ट्रॉन बीम होती है जो कंट्रोल करती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड को, फॉस्फर कोटेड डिस्प्ले स्क्रीन। अब आपको ये फॉस्फर भी याद रखना है, बस इससे ज़्यादा आपको इसको याद रखने की जरूरत नहीं है। CRT की आपको एक फुल फॉर्म याद रखनी है, क्या होती है, कैथोड रे ट्यूब मॉनिटर्स। तो ये आपकी पहली एग्जांपल आ जाती है Output Devices की। इस तरीके से आपको दिखता है, यही जो मैंने आपको बोला, आप लोगों ने अपने स्कूल में देखा होगा या फिर अपने घरों पे देखा होगा, काम किस तरीके से करता है आपको पूरा डिटेल में नहीं जाना, बट जो मैंने आपको बताया ये इलेक्ट्रॉन गन की तरह काम होता है, यहाँ से आते हैं और आपको डिस्प्ले में चीज़ें दिखती है। नॉर्मल CRT की ये एक डायग्राम है। अब यहाँ पे जो दूसरा आजकल जो आप लोगों ने देखे होंगे, जो ये तो आपने अगर आप नाइन्टीज़ में हैं या आपने पहले स्कूल्स में देखे होंगे एक डब्बा सा बना होता था, लेकिन आजकल आप लोगों का LCD अगर हम बात करें तो ये आना शुरू हो चुके हैं वापस से। इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है आपको इनकी फुल फॉर्म को याद रखना है, क्योंकि मैंने आपको last time panchayat account assistant में भी ये चीज़ बताई थी कि आपको एब्रीवेशंस पे क्वेश्चन ज़रूर पूछेंगे, शॉर्टकट कीज पे आपको ज़रूर पूछा जाएगा। तो तब भी आप लोगों की किस्मत अच्छी थी कि उन्होंने बिल्कुल बेसिक से एग्जाम्पल पूछी थी, कंट्रोल प्लस बी क्या होता है। लेकिन इस बार हमें एक लेवल थोड़ा सा ऊपर वापस से पढ़ना है, इजी आएगा तो हम लोगों के लिए एडवांटेज होगी, हम लोग वो पढ़ पाएंगे। अब LCD क्या होता है, ये होता है आपका लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्लेस। अब लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्लेस को आपको पहले तो LCD याद रखनी है, होता क्या है। अब ये सेम उसी की तरह काम करते हैं बेसिकली, बट ये थोड़े से लाइट वेटेड होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा आजकल जो नए आपके आए हैं कंप्यूटर्स या LED LCD स्क्रीन्स, आप लोगों ने देखा होगा टेलीविज़न सेट भी आजकल पहले आपके डब्बे की तरह होते थे, लेकिन आजकल पूरा काफ़ी ये साइज में हो, थिन हो चुके हैं। तो ये आपको याद रखना है। टेक्नोलॉजी क्या यूज होती है, तो ये होती है थिन फिल्म ट्रांजिस्टर्स। इतना आपको नहीं पूछा जाएगा कभी एग्जाम में, आपको सिर्फ LCD ही पूछा जाएगा। LCD मॉनिटर्स की फुल फॉर्म क्या है, तो आपको लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्लेस को याद रखना है, CRT को भी याद रखना है, LCD को भी याद रखना है। ये आपसे एब्रीवेशन की फॉर्म में पूछा जाएगा एग्जाम में। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे। इसी के साथ LCD हमने पढ़ा, वही मैंने आपको बताया। TFT क्या होता है, तो एक फॉर्म इसकी ये आ जाती है आपकी thin film transistor liquid crystal displays. ये आजकल जो लेटेस्ट चल रहे हैं आपको वो याद रखना है। आप लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, बोला होगा, LED स्क्रीन चाहिए हमें, LED चाहिए, LED लगानी है घर में। आप लोगों ने देखा होगा LED लगती है बिल्कुल थिन टीवी की तरह, सेम वही एग्जाम्पल है यहाँ पे। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है LED की फुल फॉर्म। तो ये तीनों LED, LCD और आपका CRT, ये आपको याद होना चाहिए। एग्जाम में आपसे जरूर ये पूछा जाएगा। अगर, अ, Output Devices पर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको ये नहीं पूछेंगे कि मॉनिटर आपका आउटपुट डिवाइस है या इनपुट डिवाइस है, आपसे ये पूछा जा सकता है कि LED की फुल फॉर्म क्या है। तो ये होता है आपका लाइट एमिटिंग डायोड्स। इससे ज़्यादा डिटेल में आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम्पल के लिए आपको मैंने बता दिया, जो आपके घरों पे आजकल LED स्क्रीन्स लगती हैं, पहले टीवी होते थे, अब LED स्क्रीन्स लगती हैं, तो LED की फुल फॉर्म क्या है, लाइट एमिटिंग डायोड। ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है, मैं अलग से लिख के यहाँ पे भी आपको बता देता हूँ। एक तो आ गया आपका LED, LCD और CRT, ये आपके आ जाते हैं मॉनिटर्स की ही फॉर्म में। तो आपको इन तीनों की फुल फॉर्म याद रखनी है। मैंने अभी आपको बताई, CRT की होती है आपकी cathode ray tube monitors, LCD की होती है आपकी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले और LED की होती है आपकी लाइट एमिटिंग डायोड्स। अगर बहुत डिफिकल्ट होना होगा तो आपको TFT पूछा जाएगा, thin film transistor liquid crystal displays, तो आपको ये याद रखना है। इसके बाद आपका आ जाता है प्रोजेक्शन डिस्प्ले। आप लोगों ने कभी अगर मूवी देखने गए होंगे थिएटर्स में तो आपने देखा होगा सामने आपके एक स्क्रीन लगी होती है, वहां पे आपके जो, अ, डिस्प्ले होती है चीजें, वो किसकी हेल्प से होती है, वो होती है प्रोजेक्टर की हेल्प से। अगर आप लोगों ने कॉलेजेस में देखा होगा वाइट स्क्रीन लगी होती है, अ, प्रोजेक्टर से आप लोग जो अपनी स्क्रीन पे, अ, लैपटॉप में लिखते हैं वो आपके सामने उस वाइट स्क्रीन पे आ जाता है। वो किसकी हेल्प से आता है, तो वो आता है आपका प्रोजेक्शन डिस्प्लेस के फॉर्म में। प्रोजेक्टर हेल्प करता है उस चीज़ के लिए। तो प्रोजेक्टर आपका क्या आ जाता है, आउटपुट डिवाइस। तो प्रोजेक्टर आपका किसकी तरह काम करता है, प्रोजेक्टर काम करता है आपका आउटपुट डिवाइस की फॉर्म में ही काम। आपसे ये भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्रोजेक्टर है ये। प्रोजेक्टर क्या करता है, जो भी आप लोग, अ, कनेक्ट करते हैं अगर अपना सिस्टम, तो ये क्या करता है, जो भी आप अपनी सिस्टम में लिखेंगे ये प्रोजेक्ट करेगा कहाँ पे, जो वाइट स्क्रीन आपके सामने होती है वहाँ पे आपका जो लैपटॉप में आप परफॉर्म करेंगे वो आपको वहाँ पे शो करेगा, या मूवीज के एग्जांपल लेके जिस भी तरीके से आपको समझ आता है, तो ये बेसिकली उसका काम करता है। बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट पे। इसके अलावा क्या आ जाता है, बेसिक कलर्स क्या कौन-कौन से होते हैं। अगर एग्जाम में डिफिकल्ट होना हुआ तो ये आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। अब कलर कौन-कौन से यूज होते हैं, एक आपका आता है मोनोक्रोम। ये जो, अ, मॉनिटर्स होते हैं डिस्प्ले करते हैं बेसिकली दो कलर में। आज से तकरीबन तकरीबन 15 से 20 साल पहले आप लोगों ने ब्लैक एंड वाइट टीवी अगर देखे होंगे अपने घरों पे, आपसे अगर पूछा जाए कि उसमें, अ, जो कलर कैपेबिलिटीज थी वो कौन सी थी, तो वो मोनोक्रोम थी। या तो ब्लैक एंड वाइट में ही वो आपको दिखता था या फिर ग्रीन ब्लैक, इस तरीके से आप लोगों को दिखता था। एक आ जाता था ग्रे स्केल, तो इसमें क्या होता था, इसमें डिफरेंट शेड आती थी लेकिन कॉम्बिनेशन बेसिकली ब्लैक और वाइट का ही होता था। फिर इसके बाद कलर मॉनिटर आना शुरू हो गए। किस पे काम करते हैं तो वो करते हैं आपके आर जी बी। अब ये आर जी बी क्या है अगर आपसे पूछा जाए तो ये आता है आपका रेड, ग्रीन, ब्लू। अब एग्जाम में क्वेश्चन क्या होगा, एग्जाम में क्वेश्चन आपका ये आएगा, तो ये जो आर, जी और बी को मिक्स करके आप लोग चाहें तो 16 से लेके 1 मिलियन डिफरेंट कलर्स बना सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आपसे ये पूछा जाएगा कि जो आपके कलर मॉनिटर्स हैं, अब यहाँ पे मैं बताऊंगा एग्जाम में एमसीक्यू क्या बनता है। कलर मॉनिटर्स आपके कौन से स्पेसिफिक कलर्स को यूज करते हैं, तो ऑप्शंस में दिया होगा रेड, इनमें से कौन सा नहीं यूज करते हैं, ग्रीन, ब्लू और फॉर एग्जांपल अगर आप देख लें येलो। तो इस तरीके से आपको पूछा जाएगा, इसमें से बताना है कि आपको कौन सा नहीं आता, तो आपको येलो पिक करना है। ये एक सिंपल सी एग्जांपल है। आपको ये भी बता दूं, एक एग्जाम था एसएससी का, उसमें ये पूछा गया था ऑड वन आउट बताओ, तो ये आरजीबी कलर्स थे, तो ये येलो। तो इस तरीके से आपको हो सकता है मेंटल एबिलिटी में भी ये क्वेश्चन बन के पूछा जाए। तो नेक्स्ट की अगर हम बात करें, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे, अभी तक जो हमने पढ़ा वो काफ़ी सिंपल चीज़ें पढ़ी हैं। एनालॉग और डिजिटल मॉनिटर्स होते हैं। एनालॉग क्या होते हैं, अब यहाँ पे हम थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे। एनालॉग में क्या होता है, एक सेकेंड, एनालॉग कंप्यूटर्स क्या हो गए आपके, एनालॉग कंप्यूटर बेसिकली आपको जो रिप्रेजेंट करते हैं वो हो जाता है आपका एक वेव की साइन में। यानी कि जो आप लोगों को अगर मैं एग्जांपल दूं, आप लोगों को अगर मैं पूछूं जो आप लोगों की पुरानी गाड़ियां हैं, स्पीडोमीटर आप लोगों ने देखा होगा, तो वो आप लोगों का रिप्रेजेंट करता है इस तरीके से। वो कौन सी फॉर्म में आता है, ये कौन सा सिग्नल है, वो आता है आपका एनालॉग सिग्नल की फॉर्म में। डिजिटल आप लोगों ने देखा होगा, वहां पे आपको बता देता है कि अभी आपकी गाड़ी में कितने किलोमीटर चल चुकी है, 355 किलोमीटर वहां पे फॉर एग्जांपल आता है। तो ये किस में आता है, जब आपको एक नंबर दिखता है तो डिजिटल मॉनिटर की फॉर्म में आता है, डिजिटली रिप्रेजेंट करता है। जब आपको कोई वेव या कोई साइन दिखते हैं या वो, तो वो किस में आता है, वो आपका आता है एनालॉग में। एक कंप्यूटर और होता है या मॉनिटर और होता है जिसमें क्या होता है, एनालॉग प्लस डिजिटल। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं हाइब्रिड। तो ये आपको याद रखना है, एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है पहले, तो ये क्वेश्चन आने के भी चांसेस आपके हैं। तो ये दोनों मिलके, ये जो आपको यहाँ पे है, ये मैं जब PDF दे दूंगा आंसर्स भी होंगे, तो आप लोग इसका वहां पे सॉल्व कर लीजिएगा तब। अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट पे, इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्या, प्रिंटर्स। अब प्रिंटर क्या होते हैं, प्रिंटर हम लोगों को पता है कि जो भी हमें एक हार्ड कॉपी में चाहिए होती है आउटपुट, तो उसके लिए हम यूज करते हैं प्रिंटर। लेकिन प्रिंटर भी आपके दो टाइप के होते हैं। प्रिंटर पे क्वेश्चन आपको पेपर में ज़रूर पूछा जाएगा, पहले भी पूछा जा चुका है और चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं कि प्रिंटर पे आपको क्वेश्चन दिखे। प्रिंटर बेसिकली क्या होते हैं मैंने आपको बता दिया, हार्ड कॉपी आपको मिल जाती है उससे प्रिंट पे। लेकिन प्रिंटर कितने टाइप के होते हैं, प्रिंटर बेसिकली आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर और एक होता है आपका नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। अब नॉन इम्पैक्ट और इम्पैक्ट प्रिंटर में क्या फर्क है, तो देखो प्रिंटर आपके जो दो तरीके के होते हैं। इम्पैक्ट प्रिंटर में क्या होता है, वर्ड से समझना है आपको, इम्पैक्ट जो भी आप प्रिंट करोगे या जो भी आपको प्रिंट मिलता है उसमें आप पे स्ट्राइक होती है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों ने अगर कभी टाइपराइटर देखा होगा तो उसमें क्या होता है, आप लोगों ने देखा होगा मशीन होती है, वहां पे आप टाइप करते हैं और वहां पे कुछ एक स्ट्रोक्स बचती हैं पेज पे, तो वहां पे क्या है, एक इम्पैक्ट बनता है कि जो आप टाइप करेंगे वो पेपर पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा और वो आपका किस फॉर्म में आते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर्स की फॉर्म में। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स कौन से होते हैं, वर्ड से समझना है, जिसमें आपका इम्पैक्ट नहीं होता। अब इसमें होता क्या है, फिर प्रिंट किस तरीके से आता है, या तो ये केमिकली आता है, हीट की वजह से आता है, या इलेक्ट्रिकल सिग्नल की वजह से वो प्रिंट करके देता है आपको। ज़्यादा क्वालिटी अगर पूछी जाए पेपर में किसकी होती है तो वो होती है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स की। अब यहाँ पे जो आ गया आपका क्लासीफाई कितनी फॉर्म में किया जाता है प्रिंटर्स को, एक सेकेंड मैं इसको थोड़ा सा अलग लिख देता हूँ यहाँ पे।
अब यहाँ पे अगर हम पूछा जाए आप क्लासीफाई किस तरीके से कर सकते हैं, एक आपका प्रिंटर आ जाता है यहाँ पे करेक्टर प्रिंटर। करेक्टर प्रिंटर से क्या होता है, जिसमें आप लोग एट ए टाइम सिर्फ एक ही प्रिंट, अ, करेक्टर को प्रिंट कर सकते हो। और एग्जाम्पल मैंने आपको दी है, सिमिलर होता है टाइपराइटर की तरह, आप लोग टाइप करेंगे वहां पे प्रिंट होगा। एग्जाम्पल कौन कौन सी आ जाती है यहाँ पे। अब यहाँ पे पेपर में क्वेश्चन ये नहीं आएगा आपको, पेपर में क्वेश्चन आपको ये पूछा जाता है डेजी व्हील, डॉट मैट्रिक्स और इंकजेट, ये किसकी टाइप है, कौन से प्रिंटर्स की टाइप है। तो ये आपके आ जाते हैं यहाँ पे कैरेक्टर प्रिंटर पे। अब यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं, यहाँ पे डेजी व्हील प्रिंटर और बाकी सब। सबसे पहला प्रिंटर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अपने सामने, ये आप लोग देख सकते हैं, सिमिलर है आपके किसके, डेजी व्हील की तरह। आप लोग यहाँ पे टाइप करेंगे, यहाँ पे आपका एक एक जो है वो आना शुरू हो जाएगा। तो ये आप लोगों का एग्जाम्पल आ जाती है किसकी, इम्पैक्ट प्रिंटर की। डेजी व्हील किसकी एग्जाम्पल आ जाती है आपकी, इम्पैक्ट प्रिंटर की। बात करते हैं दूसरी, डॉट मैट्रिक्स सेम है, नाइनटीन सेवेंटीज एटीज में ये काफ़ी पॉपुलर हुआ था। आ, तो ये जो है ये भी सेम आपका उसी तरह ही काम करता है, सेम अप्रोच से। तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट एग्जांपल मैं देता हूँ, ये आपका आ जाता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। इसके साथ ही नेक्स्ट जो आता है आपका, यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉट्स की फॉर्म में, अ, जो भी है पैटर्न एक बनता है। तो ये आप लोगों को I hope यहाँ तक समझने में आसानी हुई होगी, ज़्यादा इस पे आपको डिटेल में नहीं जाना है। बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पे, अ, जो इम्पोर्टेंट है हम वही देखेंगे। लाइन प्रिंटर्स आपके आ जाते हैं, पेज प्रिंटर आ जाते हैं जैसे अभी तक हम लोगों ने पढ़ा। इंकजेट प्रिंटर आपका आ जाता है। इंकजेट प्रिंटर जो है आपका बेसिकली ये क्या कर, किस तरीके से काम करता है, एक सेकेंड मैं इसको थोड़ा सा जूम कर दूं। अब इसमें क्या होता है, तो ये जो है इसकी जो क्वालिटी होती है वो आपकी डॉट मैट्रिक्स और आपके डेजी व्हील के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी होती है। ये क्या करता है, ये स्प्रे करता है कंट्रोल स्ट्रीम को of tiny ink droplets accurately on the page, forming either dot matrix और सॉलिड कैरेक्टर्स। अब अगर आपसे पूछा जाए इंकजेट प्रिंटर किसकी एग्जाम्पल है, तो ये जो एग्जाम्पल है ये है आपकी नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स की एग्जाम्पल। तो आपको ये याद रखना है। क्यों याद रखना है, आपको मैंने स्टार्टिंग में भी कहा था क्वालिटी जो है नॉन इम्पैक्ट की काफ़ी ज़्यादा होती है। तो ये क्या करता है, ये स्प्रे करता है इंक को, अ, एक कंट्रोल वे में, ताकि जो भी है आपको प्रिंट करना है वो काफ़ी एक्यूरेटली पेपर पे आ जाए। तो अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट पे। इसके साथ साथ आ जाता है यहाँ पे आपका इंकजेट की, आप लोगों ने ये एग्जांपल देखा होगा, आजकल यही यूज होते हैं ज़्यादातर। तो एडवांटेज डिसएडवांटेज पे इतना हमें जाना नहीं है, लेकिन आजकल यूज़ होता है तो ये काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, आप लोगों ने देखा होगा ये भी। अगर आप लोग आजकल जो लेटेस्ट प्रिंट है, अगर आप लोग कभी अपना एडमिट कार्ड प्रिंट करवाते हैं या बाकी सब करवाते हैं तो ये आपने देखे होंगे वहाँ पे भी। इसके साथ अगर हम अब जाए थोड़ा सा डिटेल में, अगर नए प्रिंटर जो आते हैं, लेज़र प्रिंटर आजकल जो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में है या ट्रेंड में है या हर जगह आपको दिखेंगे, ये किसकी एग्जांपल आ जाती है? ये भी आपकी आ जाती है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर की एग्जांपल। एग्जाम में क्वेश्चन सिर्फ यही पूछा जाएगा कि ये कौन से, किसकी एग्जांपल है, इनमें से कौन सा इम्पैक्ट प्रिंटर है, इनमें से कौन सा नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। अगर प्रिंटर पे क्वेश्चन आएगा तो, तो आपको ये याद रखना है, यहाँ पे लेज़र प्रिंटर होते हैं। लेज़र प्रिंटर के साथ साथ एक और आउटपुट डिवाइस होता है आपका प्लॉटर। अब ये प्लॉटर होता क्या है? अब यहाँ पे प्लॉटर के ऊपर भी आपको क्वेश्चन दिखेंगे। प्लॉटर इस तरीके से होता है, काम इसका प्रिंटर की तरह ही होता है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी जो है आउटपुट देता है एज़ कंपेयर टू प्रिंटर। तो ये आप लोग देख सकते हैं। और ये जो अगर आपका लार्ज स्केल प्रिंटर आपको चाहिए या ज़्यादा उसमें चाहिए साइज में, तो ये इसके लिए प्लॉटर्स यूज होते हैं। बात करते हैं प्लॉटर कितने टाइप के हैं, तो प्लॉटर भी दो टाइप के हैं, drum plotter, flat flat bed plotter. मैं आपको ज़्यादा डिटेल में ये चीज़ें इसीलिए अभी यहाँ पे नहीं बता रहा क्योंकि आपको पेपर में एमसीक्यूज पूछे जाएंगे और जिन जिन क्वेश्चंस का जो जो एमसीक्यू बन सकता है मैं सिर्फ आपको वही पूछूंगा। अब एक आपको मैं होमवर्क यहाँ पे देता हूँ, आपको मुझे बताना है कि जो आपके प्रिंटर्स हैं उनकी क्वालिटी किस में मेजर की जाती है या उनकी स्पीड क्या किस में मेजर की जाती है, ये आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। इससे क्या होगा, इसमें आप लोगों को खुद चीज़ें ढूंढने को मिलेगी और आप लोग सर्च करेंगे और आप लोगों की भी इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा बनती है इसमें। स्पीकर्स और माइक्रोफोन, स्पीकर आप लोगों ने देखे होंगे अपने अपने घरों में भी या कहीं पे भी, तो जो स्पीकर्स होते हैं वो भी आपके किस में आते हैं, आपके आउटपुट डिवाइसेस में आते हैं। माइक्रोफोन, अब आप लोग कई बार इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि माइक्रोफोन में तो हम बोल रहे हैं तो ये आपके किस तरीके से आपके उसमें आ जाएंगे, तो ये काफ़ी बार बच्चों को एग्जाम में भी कंफ्यूज कर देता है कि माइक्रोफोन किस तरीके से हम लोगों का आउटपुट डिवाइस में आता है। तो माइक्रोफोन में होता क्या है, बेसिकली आप जो बोलते हैं ये उसको कन्वर्ट कर देता है किसको, साउंड सिग्नल को, किसमें, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, ताकि जो भी आप लोग बेसिकली बोलते हैं वो आपको स्पीकर्स की हेल्प से ज़्यादा सुनाई देता है। तो इसीलिए ये आपका आउटपुट डिवाइस में कंसीडर किया जाता है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। और ये था हमारे आउटपुट डिवाइसेस बेसिकली जो अभी तक हम लोगों ने पढ़े। अब मैं यहाँ पे आपको एक बार ओवरव्यू दे देता हूँ जो जो हमने लोगों ने चीज़ें पढ़ी हैं अभी तक। हम लोगों ने सबसे पहले क्या पढ़ा आउटपुट डिवाइसेस में, एक सेकेंड, एक सेकेंड, अभी तक हम लोगों ने जो जो चीज़ें पढ़ी हैं वो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। हम लोगों ने अभी तक कंप्यूटर में जो जो चीज़ों को पढ़ा है, सबसे पहले मैंने आप लोगों को इनपुट डिवाइसेस करवाए, आज मैंने आप लोगों को करवाए हैं Output Devices. अब Output Devices में हमने क्या पढ़े, एक तो आ जाता है आपका मॉनिटर, किस किस टाइप के होते हैं आप लोग खुद भी एक बार बिना देखे रिवाइज करते चले। CRT, LCD, LED ये आ जाते हैं आपके। इसके बाद हम लोगों ने पढ़े प्रिंटर्स, कौन कौन से होते हैं, नॉन इम्पैक्ट और इम्पैक्ट। अब मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, जब आप इसके नोट्स बनाएंगे तो इम्पैक्ट को अलग बनाइएगा, नॉन इम्पैक्ट के नीचे ही आप लोग लिख दीजिएगा कौन कौन से आपके आते हैं। जैसे इम्पैक्ट में आपका अगर डेजी व्हील आता है, डॉट मैट्रिक्स आता है, तो ये आप लोग लिख लीजिएगा। नॉन इम्पैक्ट में आपके लेजर प्रिंटर्स आ जाते हैं, आप लोगों का इंकजेट आ जाता है, तो ये आप लोग अलग लिखिएगा। इसके बाद हम लोगों ने पढ़े क्या, प्लॉटर्स। प्लॉटर में क्या क्या आ जाता है आपका, प्लॉटर में एक आ जाता है आपका फ्लैट बेड और एक आ जाता है आपका ड्रम। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा माइक्रोफोन, स्पीकर्स। तो ये हम लोगों ने आज पढ़े Output Devices. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्वेश्चन आएगा तो इसमें से आएगा, नहीं तो पेपर में नहीं आएगा। जो चीज़ें थोड़ी सी एक्स्ट्रा बीच में कई बार स्टैटिक होती है या फैक्चुअल्स होती हैं चीज़ें, वो मैं आपको पढ़ाऊंगा एमसीक्यूज फॉर्म में, और वो जब हम एमसीक्यूज फॉर्म में करेंगे तो मैं आपको सारा समझाते भी जाऊंगा उसके साथ साथ। तो एक बेसिक आइडिया आपके Input Output Devices का यहाँ पे हो गया है। लेक्चर के थोड़ी देर बाद ही आपको हमारे Telegram ग्रुप पे जो है इसका PDF आप लोगों को मिल जाएगा। अब हमारी सेक्शंस जो हैं वो थोड़ी सी स्पीड में चलेंगी। मैथमेटिक्स भी मैंने आपको पहले बताया था 65 टू 70% सिलेबस हम लोग कवर कर चुके हैं। अब थोड़ी सी स्पीड होगी स्टैटिस्टिक्स और इकोनॉमिक्स में। अब आपको ध्यान रखना है कि आप लोग जब टेस्ट दें, टारगेट होना चाहिए हमारा छः तक नंबर हम लोग लेके आए। अगर इनकेस कम आता है तो वो चीज़ नोट करें, हमारे Facebookgroup पे पोस्ट करें, ताकि हमें भी पता चले कि कौन सी चीज़ ऐसी है जो हमने नहीं पढ़ाई और आप लोगों को टेस्ट में देखने को मिल रही है। तो हम लोग कोशिश करेंगे कि टेस्ट में हम लोग और चीज़ों को डालें। देखो, बहुत मुश्किल होता है आज के टाइम में हमारे लिए भी टाइम निकालना इन सब चीज़ों को कंटिन्यू करने के लिए, लेकिन हम लोग कर रहे हैं। हम लोग आपसे सिर्फ एक ही चीज़ ये चाहते हैं कि आप लोग रिटर्न में अपना 110% एफर्ट डालें। पिछले 4-5 दिन बहुत हेक्टिक गए, जब से जेके बैंक का रिजल्ट आया है बहुत ही ज़्यादा मैसेजेस, कॉल्स सब कुछ आ रहा है।
बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। और मैं चाहता हूँ कि जब आपका Finance Accounts Assistant का रिजल्ट आए तो तब भी हमें इसी तरीके का रिस्पॉन्स आपकी तरफ से देखने को मिले। तो 20 अप्रैल को आप लोगों का टेस्ट है, ये टेस्ट ज़रूर दीजिएगा बच्चों, आप लोगों को अपनी इंप्रूवमेंट दिखेगी। जिन लोगों ने मॉक टेस्ट 1 नहीं दिया तो आप लोग वो मॉक टेस्ट 1 आज भी अगर रिवाइज करना शुरू करते हैं तो 15 अप्रैल को आप लोग रिवाइज करने के बाद ये टेस्ट अटेम्प्ट कीजिएगा। और जो लोग ये टेस्ट दे चुके हैं आपको अपनी इंप्रूवमेंट को देखना है पहले टेस्ट के कंपैरिजन में। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल। अब आप लोगों को वाहिद सर का ज्योग्राफी का लेक्चर मिल जाएगा, तो मैं अब यहाँ से विदा लेता हूँ। Bye bye, take care, all the best. पढ़ते रहे, आप लोगों की पढ़ाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप लोगों की मेहनत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम लोगों का सारा एफर्ट आप लोगों के लिए है, ना ही हमारा कोई पेड बैच है, ना ही हमारी कोई ऑफलाइन क्लासेस है, जो भी है हमारा यहीं पे है, आप लोगों के लिए ही है और आप लोगों का रिजल्ट ही हमारा रिजल्ट होगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Bye bye, take care, all the best. तैयारी करते रहे, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys.